Welcome back to my channel learn coding with bhai। और भाई मैं हूं rohit azad Malik, यूआई फ्रंट एंड डेवलपर। तो भाई हम सीरीज़ चला रहे हैं React Hook Form की, ठीक है। उसमें भाई हमने लास्ट क्लासेस में वॉच देखा था कि भी हम कैसे वॉच करते हैं, कोई भी डेटा चेंज होता है वो डेटा हमारे पास कैसे आता है, हम उसके फंक्शन के थ्रू हमारा कंपोनेंट री रेंडर होता था, फिर हमने यूज इफेक्ट यूज किया था, ठीक है भाई, उसके रिगार्डिंग। तो ना आज हम गेट वैल्यूज़ के बारे में बात करेंगे। गेट वैल्यू बेसिकली क्या होता है कि मुझे किसी फील्ड की वैल्यू चाहिए हो, ठीक है, यूज़र के एक्शन पे, कि यूज़र ने कोई एक्शन किया और उसके एक्शन पे मुझे उसकी वैल्यू मिल जाए, किसी भी फॉर्म की, किसी फॉर्म के नेम की, फील्ड की, वो हम कैसे इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलिए, अब मेरा वही पुराना कोड था भाई प्रीवियस जो हमने यूज किया था, तो अभी हम यूज इफेक्ट को कमेंट आउट कर देते हैं, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है अभी, ठीक है। तो अभी हम एक काम कर लेते हैं, हम देखो गेट वैल्यू के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, गेट वैल्यूज़, इसको हमें इंपोर्ट, सॉरी इसको हमें ना डीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा। किससे मिलेगी हमें, फॉर्म से मिलेगा गेट वैल्यूज़, ठीक है। अब गेट वैल्यूज़ आ गया हमारे पास। अब गेट वैल्यूज़ यानी कि किसी फील्ड की वैल्यू लेके आना। अब इस जो इसकी वैल्यू आएगी किसी न किसी एक्शन पे आएगी। चलिए अब हम एक ना बटन बना लेते हैं पहले, कि कोई यूज़र पे बटन पे क्लिक करेगा और उसके बाद हमें वैल्यूज़ मिल जाएगी। ये हमारा इनपुट आईडी सेव था, तो हम यहाँ पे एक बटन और बना लेते हैं, बटन, ठीक है, गेट वैल्यूज़। और इस बटन को पहले हमने टाइप डिफाइन किया बटन्स, बटन, एंड इस पे जैसे यूज़र एक्शन करेगा ऑन क्लिक, हमने एक मेथड्स कॉल कर लेते हैं। यहाँ पे फैन बनाएंगे क्या भी, हैंडल गेट वैल्यूज़, ये नाम का मेरा एक फंक्शंस होगा। हम इस फंक्शन को बनाते हैं ऊपर चल के। यहाँ पे हमने कॉन्स्ट क्रिएट किया, C O N S T const handle get values, और इस पर मैंने फैट एरो इस्तेमाल किया, और इसके अंदर मुझे यहाँ पे आर्गूमेंट में डेटा मिल जाएगा, मेरी वैल्यूज़ मिल जाएंगी, वैल्यूज़, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, मुझे यहाँ पे गेट वैल्यूज़, गेट वैल्यू। अब गेट वैल्यू के अंदर इसको वैल्यूज़ को हटाओ, वैल्यू की जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। यहाँ पे कॉन्स्ट मैंने यहाँ पे डाला कि भी गेट वैल्यू, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ form value equal to get value, और मैंने कौन कंसोल कर लेते हैं हम, कंसोल डॉट लॉग में कौन सी वैल्यू, मेरी फॉर्म्स की जो भी वैल्यूज़ हैं वो मेरे को प्रिंट होके दिखाए।
ये हमने इसको सेव करा लिया, ब्राउज़र पे चलते हैं। देखो यहाँ पे मेरा एक बटन आ गया, देखो आप देखोगे गेट वैल्यूज़ नाम से, ठीक है। जैसे ही इस पे यूजर क्लिक करेगा तो मेरा गेट वैल्यू जो फंक्शन है वो ट्रिगर होगा। क्लिक किया मैंने, देखो ट्रिगर हुआ मेरा, कंसोल डॉट लॉग में वैल्यूज़ आ गई। क्या वैल्यू आई? जो मेरी फॉर्म की वैल्यू थी, किसकी? देखो मैं ना जहाँ गेट वैल्यू किससे लिया है, फॉर्म से लिया है, और इस फॉर्म में सारा का सारा जो भी मेरी फॉर्म है इसमें जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो मेरा कहाँ कॉल हो रहा है, हैंडल गेट वैल्यू के अंदर गेट वैल्यूज फंक्शन। कब? जब मैं गेट वैल्यू फंक्शन को कॉल करूंगा। और ये मैं कब कॉल कर रहा हूं? जब मैं गेट वैल्यूज का जो बटन है इस पर क्लिक कर रहा हूं। क्लिक करने पर देखो सारी वैल्यूज आ गई। और इससे क्या हुआ, देखो अपना कंपोनेंट भी री रेंडर नहीं हुआ। यहाँ पे अगर मैं वैल्यूज चेंज करता हूँ, मैंने डाल दिया रोहित मलिक, ठीक है। अब देखते हैं get values, get value, get value में देखो मेरा नेम क्या आया, यहाँ पे नेम रोहित मलिक आ गया। अब उसके बाद अगर मैं ऊपर जाऊं कंपोनेंट री रेंडर देखूं तो यहाँ पे मेरा कंपोनेंट में कुछ री रेंडर नहीं हुआ है। तो यानी कि जो गेट वैल्यू है वो मेरे को विदाउट मेरी स्टेट, विदाउट मेरे कंपोनेंट को, लाइफ साइकिल को, मेथड को टच करे, React Hook Form में गेट वैल्यूज जो मेथड के थ्रू मेरे को उस वैल्यूज मिल जाती पूरे पूरे फॉर्म की। अब अगर मेरे को किसी पर्टिकुलर वैल्यूज चाहिए तो मुझे कैसे मिलेगी? वैल्यूज के अंदर जो हमारा आर्गुमेंट्स है आप यहाँ पे पास कर दोगे नेम। सपोज मुझे सिर्फ ना नेम की वैल्यू चाहिए, नेम क्या मेरा रोहित मलिक, पेज को मैंने एक बार रीलोड किया, rohit azad आ गया बाय डिफॉल्ट, मैंने इसमें चेंज कर देता हूँ मलिक कर दिया मैंने। अब इसके बाद जैसे ही मैं गेट वैल्यू पे क्लिक करूंगा तो देखो फॉर्म वैल्यू क्या आया, rohit azad मलिक। यानी कि आप इस गेट वैल्यू के मेथड से किसी भी फॉर्म की वैल्यूज ले सकते हो। अब इसके साथ अगर मुझे नेम के साथ ईमेल भी चाहिए तो ठीक है, ईमेल, ठीक है, सेव किया, सेकंड आर्गुमेंट मैंने डाला, क्या वैल्यू आएगी सेकंड आर्गुमेंट के साथ? ट्राई करते हैं। मैंने गेट वैल्यू पे क्लिक किया, वैल्यू ओनली rohit azad आया है, सेकंड आर्गुमेंट जो ईमेल था वो वैल्यू नहीं आया। क्यों? क्योंकि आपका ना यहाँ पे एरे इस्तेमाल होगा। अगर आपने मल्टीपल्स वैल्यू लेनी है तो कैसे, लाइक दिस, जैसे हम वॉच में यूज करते थे एरे, सेम आपका मेथड्स वही है, ये आपको वैल्यू एरे के हिसाब से प्रोवाइड करवा देगा। अब अगर मैं गेट वैल्यू पे क्लिक करूं तो देखो एरे के अंदर मेरी इसने दोनों वैल्यू लेके आया, एक मेरा नेम लेके आ गया, एक मेरी ईमेल आईडी की वैल्यू लेके आ गया। अब सेम अगर मान लो मैं सिटी टाइप करता हूं यहाँ पे Delhi and pin code one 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 triple zero one, अगर मुझे इसकी वैल्यू चाहिए होगी तो जो मेरी सिटी है, सिटी क्या है, एड्रेस डॉट सिटी, ठीक है, एक मैंने यहाँ पे और ले लिया एरे, और भाई पिन कोड, पोस्टल कोड मेरा क्या है, एड्रेस डॉट पिन कोड। तो आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने सेव किया, गेट वैल्यू प्रेस किया तो देखो आपके पास ना चार एरे मिल गए आपको। यहाँ पे क्या मिल गया, फर्स्ट में आपका नेम मिल गया, लर्न कोडिंग विद भाई आपकी ईमेल आईडी मिल गई, सेकंड आपकी सिटी मिल गई, एंड थर्ड आपका पोस्टल कोड मिल गया। तो इस प्रकार आप गेट वैल्यू को इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है भाई, आई होप आपको गेट वैल्यूज का पर्पस का समझ में आया होगा। अब गेट वैल्यू के साथ ना हमारा सेट वैल्यूज आता है, उसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लासेस में। ठीक है भाई, थैंक यू, धन्यवाद आपने मेरी video देखी। अगर पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं भाई नेक्स्ट video में, ठीक है, एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू भाई।